तीन जुलाई से नियमितीकरण की मांग को लेकर अनिश्चितकालीन हड़ताल पर बैठे संविदा कर्मचारी अब 25 दिनों के बाद भी बैकफुट पर आने को तैयार नहीं हैं। संघ ने पिछले दिनों खून से सरकार को पत्र लिखा था, जिसके बाद सरकार पर संवादहीनता का आरोप लगाते हुए घुटनों पर चलकर इन्होंने संवाद रैली भी निकाली थी। कर्मचारियों का कहना है कि कांग्रेस ने विपक्ष में रहते हुए साल 2018 में चुनाव से पहले जो जनघोषणा पत्र तैयार किया था, उसमें संविदा कर्मचारियों के नियमितीकरण की मांग प्रमुखता से रखी थी, लेकिन आज तक उस पर अमल नहीं हुआ, जिसके बाद से कर्मचारियों ने समय समय पर शासन प्रशासन से निवेदन किया और अब विवश होकर आंदोलन करने को मजबूर हैं। आपको बता दें कि सरकार ने कर्मचारियों की हड़ताल के बीच एस्मा लगा दिया है। बावजूद इसके अपनी मांगों के साथ कर्मचारी धरना स्थल पर डटे हुए हैं और प्रदर्शन जारी है।
संविदा कर्मचारियों द्वारा तीन जुलाई को शुरू किया गया अनिश्चितकालीन आंदोलन आज पच्चीसवें दिन भी पूरी तरह से पुरजोर के साथ अपना मतलब आंदोलन जारी है। और सरकार से हमारी अभी भी एक मांग है कि भाई संवाद के माध्यम से आप इस समस्या का समाधान निकालें और संवाद न होने की दशा में इस प्रकार की जो समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं, हम चाहते हैं कि अभी भी एक अवसर है। जानकारियों की जो बातें की जा रही हैं, जानकारियों का दौर लगातार जारी है, लेकिन अब उसके परिणाम की हम सब प्रतीक्षा कर रहे हैं। उम्मीद है कि मुख्यमंत्री महोदय जी कोई ना कोई बड़ी घोषणा करके हम सभी का नियमितीकरण करेंगे।